आज जहाँ बार्त बेटी को चाहने कि उसका दार्वर्वर्वर्वेंट काहते हैं, उसके करके मैंने आप सब को बुलाया था और यह कुछ फैक्स है जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ और आप खुद ही फैसला करें कि यह सच है कि जूट है जैसे वो बोल रहे हैं कि मेरा उसके साथ कुछ लेना देना नहीं है या ऐसे नहीं, अगर लेना देना नहीं तुम मुझे यह समझनी आता, उनको इतना कैसे पता है कि उनके घरवाले पागल हैं, जब उस लड़की से लेना देना नहीं, बताएगी तो वो लड़की ही न या गगन उनको इतने अच्छे से जानते हैं, उसकी तरफदारी वो कर रहे हैं, अपने बच्चों को पीछे करके, अपनी बीवी को पीछे करके, उस लड़की की तरफदारी कर रहे हैं, जिसके साथ उनका नाम जोड़ा जा रहा है, बाकी एक marriage agreement है, जिसमें इन दोनों के sign है, य यह उस लड़की का अधार कार्ड है, इसमें आप address देखे, wife of dr. गगन भगत, address यहां का है, 31 का, क्योंकि मैं आरसपुरा में रह रह रहे थी, address 31 का, और इसी अधार को मैंने यह देखने के लिए, इस forge और क्या है, मैंने पता किया था, यह इसी अधार कार्ड के basis पे, जेके बैंक गांधी नगर में, इस अकाउंट का, इन्होंने अकाउंट खोला है, इस लड़की ने, गगन के, मतलब इनका joint account है शायद, और नॉमिनी गगन ही है, तो यह चीज़ें आप खुद बताएं कि अगर उनके साथ इनका कुछ लेना देना ही नहीं है, तो यह चीज़ें क पता किया था, उनके घरवालों ने बोला कि अलरड़ी हमारी बेटी का अधार बन चुका है, तो फिर मैंने उनसे तब ही यह पुछ्टी करनी थी, कि शायद यह फॉर्ज हूं, जो मेरे पास में आया, मैंने उनसे अधार कार नंबर मगवाया उनसे, तो अधार कार नंबर स अधार कार नंबर मगवाया था, उस लड़की ने सिर्फ एड्रेस चेंज करवाया है, मतलब यह फॉर्ज नहीं है, उसी के बायोमेट्रिक्स है, मैं यही दिबान करना चाहती हूं कि जैसे यह चीजे यह बोल रहे हैं कि ऐसा सब यह गलत है, यह जूट है, और इससे यह जल्दी हो सके, इस चीज का निप्टारा करो, अगर आप हो रिलेशन में, तो accept it, और मेरे बच्चों का और मेरे सेक्योरिटी का मामला है, मैं इनको लेकि अब कहा जाओगी, जो मेरा बेटा है, वो इतना परेशान रहता है, कि ममा मुझे स्कूल ही नहीं जाना है, क्योंकि आप हम लोग ही हैं, अगर वो एक रिप्रेसेंट कर रहे हैं, वो फर्स्ट मैन है वहाँ के, अगर वो ये सब करेंगे, तो लोग जो बाकी ऐसे कुछ शरार्ती तत्व है, वो उनी को फॉलो करेंगे, अगर आज आप लोगों के सामने में अपील कर रही हो, अगर मेरे बच मैं ये चाहती हूँ कि जो भी है वो खतम हो जाए, जल्दी